कि एलो मैडिया है आग के शिंपन क्लासेज में स्वागा है आज सीएजी और जीके की क्लास में आजका टॉपीक है पोकरन तो पताते हैं पोकरन के बारे में भारत आज गर्म से आजका दे बड़ा स्पीसल है पोखरण राजस्थान के जैसन मेर जीले में एक अस्थान में थार रेगिस्तान भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान को है थार रेगिस्तान जो राजस्थान के पस्च में भागू पड़ता है और वहीं पर एक जीला जैसन मेर उसी में एक अस्थान है पोखरण एक कस्पव ह यहीं पर भारत ने सबसे पहले अपना 18 माई 1974 को बुद्धा इस्माइलिंग ऑप्रेशन के नाम से 49 साल पहले पहला परुमाड परिक्षर किया था नियुक्लियर टेस्ट किया था वही याद रखिए कि पहली बार भारत ने यहीं बतिया था उसका नाम थैस्माइलिंग यहारी इंद्रा गाधिय जी यह परिछण भी सक्सेज रहा लेकिन उतना नहीं दुनिया भी हमको मान नहीं पाई कि हम परुमाड संपन्न हैं आट्मिक पावर हैं जरूरत थी कि इसके अर्भों से कुछ सिखा जाए और पूरे दुनिया को बताया जाए कि हम परुमाड आट्सक्ति के तहर एक नहीं पाँच पाँच टेस्ट किये गए कहां पोखरण में पोखरण में बहुत बड़ा सा कुवा जैसा खोदा गया और उसमें बंको ले जाया गया परुमाड बंको इतनी गुत रूप से इतनी चुक्के से भारत ने यह टेस्ट किया कि अमेरिका और इसकी CIE को पता तक ने कि दुनिया में किसे को भी नहीं पता चला कि भारत परमाड एट्मिक टेस्ट करने जाए निकुलियर टेस्ट करने चाल रहा है और 11 माई को और 13 माई को इसलिए 11 माई को इसकी अगवाई कर रहे थे भारत के जाने माने बैज्ञानिक मिसाइल मैं टाप्टर एपीजी अब्दुर्कलाम और उस समय हमारे देश के प्रधान मंत्री तेयाटर प्यारी बास्तेई जब इहोंने इसका टेस्ट गिया 11 माई को और सकसेज रहा पूरी दुनिया ही लगए अमेरिका इसरायल को छोड़कर सारी दुनिया ने भारत पर क्या लगा द करके ऐसा नुकलियक टेस्ट किया है आज हम इसकी 25 सार पहले ही ऐसा किये था आज हम इसकी रजत जैनती मना रहे हैं और 11 मई से प्रभावित हो करके इसको भारत का नेशनल टेक्नोलोजी डे घुसित कर दिया गया है राष्ट्य प्रध्योगी की दिवस यानि आज और राकेट बॉइस यह सब इस पर फिल्में आई है यह तो ओटीपी पर आई थी वेप सिरीज है इसमें सेकेंड पार्ट में आप देखनेंगे तो पूरा इसमें पर्मार के बारे बताया गया है इसका हिस्सार है इसका हिस्सार है तो यह बताते हैं कि यह सब बड़े ही ग जान प्राप्र हुआ था उसी दिर उनकी मिलती हुई थी। वैसा बुड़ में बुद्धा इस्माइलिंग, बुद्धा मुस्कुरार है। पहला टेश्ट हम ने इसके नाम पे किया। उसको इसके नाम पे किया। उस पर बहुत सारे उस पर थे। जैसे उसमें हमारे यानि सेना की वर्दी में काम कर रहे थे, वो कोड में on Kोड में बाते करते, ये कोड में दूसरे से कोड में बाते करते, वो अपना असली नाम बूल गये थे और इसी जलग ये पुरी दुनिया हिल गई क्योंकि भारत में आप पर्माण शंधे पर बिना हस्ताचर किये टेस्ट कर दिया इसको और पूरी दुनिया मान गए कि भारत एक पर्माण सक्ति शंपन्य देश बन गया है अब इसका कुछ भी नहीं हो सकता है अब यह किसी से करने वाला नहीं है इसको आप याद रखिएग पर्माण गम अमेर्का के द्वारा सिर्फ दो बार यूज किया गया है जापान देश पर एक 6 अगस्त 1945 को और जिसको नाम था लिटिल वायर और एक 9 अगस्त 1945 को जिसका नाम था पैट मैं और बड़ी तबाही हुई थी बड़ी लोग मरे थे भारत आप जरूर पर्माण सं लिए ना तो उसको छोड़ोंगा भी नहीं तो नुप्लियर पावर हम लोग संपन्न देश हैं लेकिन भारत इसको पूरी जिम्मेदारी के साथ लिया हुआ है और जब यह 11 माई को यह पर्माण संपन्न हुआ था तो अटर बिहारी बास देंगे एक नारा दिया था उस ना प्रधान मंत्रियों के नारे एक साथ में बताता हूं सबसे पहला नारा जब 1965 का वार चल रहा था तो हमारे लाल भादु शाष्त्री जी ने दिया था जय जमान जय किसान उसी नारे में उसी स्लोगन को इस ऑप्रेशन सक्ति पर्माण के बाद हमारे देश के प्रधान मंत्री अटल जी ने कहा जय जमान जय किसान जय विग्यान उसमें जय विग्यान सब जोड़ दिया जब 11 में को और इसका नाम रख दिया नेशनल टेक्नोलोजी लेग उसी ना जय को ढदिया जय ज़ुस्ता जय किसान जए विग्जान जय अंसंध़ान इसक दिन पर्धान मंत्रियों ने लालवादर स्रासे के चोटे नारे को बढ़ा सा नारा कर दिया है बढ़ा सा स्लोगन हो गया है तो आप में जहांकारी बहुत अच्छे लगी होगी और पहुत ही मज़ेदार है तो पोखरण जानते रहेगेगा पोखरण में ही भारत अपने निकलिय टेस्ट किया है और वहीं से हम परमाड़ सकती शंपने देश बन गया है आज पूरी दुनिया इसको मानती और जानती है ठीक है और ये सब हमारे बैग्यानकों की बदलत है हमारे बैग्यानकों को और हमारे देश के लोगों को सलाम करते हैं और इस नेशनल टेक्नलोजी टेक आपको बहुत बहुत बढ़ाई देते हमारा भारत ऐसे ही पूरी बिस्व में आगे बढ़े लेकिन शानती पूरवक रास्ते पर चलता रहा है और चलता रहेगा इसे के इस वीडियो को यह पर समाप्त करते हैं और आप लोग आखे सिंपल क्लासेस को लाइक और सब्सक्राइब जरू करें थैंक यू मेरे मच्च